हेलो एन वेलकम टू नॉलेज जून करण्ट अफेयर डिसकेशन आज 13 ओफ नमबर के दिन हम डिसकस करेंगे हिंदू और पी आईबी के इंपोर्टन करण्ट अफेयर को चली डिसकेशन इस्टाट करते हैं पहली न्यूज है फिंगर एट एरिया के बारे में अभी न्यूज में क्यों है यहाँ पर एट कॉप्स कमांडर लेवल टॉक हुई चुशुल विलेज जो की ले डिस्टिक में लाई करती है तो यहाँ पर इस टॉक्स के दौरान पीपल लिबरेशन आर्मी रेडी हो गई है क कि वो फिंगर एट रीजन जो की लाइन ऑफ एक्चुल कंट्रोल नौर्थ ऑफ पैंगॉंग लेक के करीब है वहाँ से बैक आउट करेगी इस प्रपोजल में कहा गया है कि जो चाइनिश ट्रूप है वो और उनके टैंक और आर्टिलरी यहाँ से एतनी दूर जाएंगे कि इस तरह के इंसिदेंस फ्यूचर में ना हो सके देखे यह वाला जो एरिया है यही है आपका पैंगॉंग सो या पैंगॉंग लेक का एरिया पैंगॉंग लेक के बारे में अगर बात की जाए तो यह लोकेटेड है 13,900 फीट की एल्टिट्यूड पर इसका टू थर्ड पार जो है वो चाइना कंट्रोल करता है और वन थर्ड पार्ड जो है वो इंडिया कंट्रोल करता है अगर इस फिंगर्स की बात की जाए फिंगर वन से फिंगर एट तो इंडिया यहाँ पर फिजिकली जो है फिंगर फोर तक कंट्रोल करता है और उसके पोश्ट भी है फिंगर से इस direction की तरफ finger 1 से finger 8 की तरफ और इनका कहना है कि जो LAC है वो रन करता है north से south की तरफ तो यह वाला area जो है वो यहाँ से यहाँ तक इंडिया काफी लंबे समय से इस area को control कर रहा था और इंडिया कहना है कि LAC जो है वो इस तरह से लाई करती है इसके लावा चाइना का जो post है वो यहाँ पर finger 8 तक है यानि कि finger 8 वाला जो area है तो इधर से अगर देखते हैं तो यह area जो है उसको यहाँ पर चाइना के द्वारा claim किया जाता है finger 8 से जो यह 3 तक का area है वो बोलता है यह एक disputed area है यानि कि finger 4 से किये वाला area finger 8 तक का area इसको gray area कहा जाता है इस साल 2020 में Chinese troop ने यहाँ पर एक camp बिल्ट किया finger 4 area में इसके बाद military confrontation भी देखा गिया जहाँ पर जो patrolling teams थी वो उनका face off हुआ इसके बाद जो 2017 में भी इससे पहले डोकलाम stand off हुआ था जहाँ पर Chinese troop जो है वो finger 4 area में enter कर गई थी तो यही था इसका background अब आगे देख लेते हैं देखिए strategic importance क्या है इस location का Indian troop जो है वो उसने अपने आपको position किया है गुरूंग हील, मगर हील, मुखपरी, रेशिनला और रेजांगला तक जो की direct view provide करती है चाइना के moldo garrison और जो strategic spangur gap है वहां की जो की use किया जा सकता है offensive को launch करने के लिए जैसा की 1962 में चाइना ने किया था तो Indian troop यहां पर जो है इसने अपनी position को re-adjust किया है North bank of Pangong Lake के और जो भी occupying features है उसको यहां पर India use करेगी dominate करने के लिए जो की Chinese position है ridge line के पास जो connect करती है finger 3 और finger 4 को तो यह शंघर्ष जो था India का जो इस hide को lead करने में वो यहां पर दोनों sides के द्वारा देखने को मिला आप जान लेते हैं line of actual control के बारे में line of actual control जो है वो एक national demarkation है demarkation line है जो separate करती है India control territory को Chinese control territory से जो की Indian Sino border dispute के अंदर आती है यह जो line of actual control का जो term है उसको use किया गया था जो इनलाई के द्वारा 1959 में और बात में इसको जभारलाल नहरुजी ने use किया था अब detail जान लेते हैं line of actual control के बारे में देखिए ऐसा कोई agreement या proposal नहीं है तो India यहां पर consider करता है Chinese offer को consider कर रहा है और जो modalities है other faction area की वो भी अभी discussion में है India जो है यहां पर insist कर रहा है कि जो status कियो ante है यानि troop की उसको maintain किया जाए यानि कि जो इस city पहले थी उसी इस city को maintain किया जाए और जो April के time में जो troops की जो इस city थी जिस location में तो उसी location को फिर से यहां पर maintain किया जाए लेकिन चाइना जो है वो यहां पर कासी reluctance दिखाई दे रहा है disengagement के लिए especially जो area है पैंगॉंग North Bank का और इसके इलावा जो उसने thousands of troops, rank, artillery जो इस region में अपने पहले से बिठा के रखे हैं उसको यहां पर disengage नहीं करना चाह रहा था यहां पर जो proposal दिया गया है उसमें include किया गया है जो temporary no patrolling zone है उसके creation का finger 4 और finger 8 के बीच में ताकि जो friction है उसको prevent किया जा सके इस proposal के अंदर जो troops है South Bank of Pangong Soh का उसको supports किया जा रहा है कि उसको return कर लिया जाए जो भी उसके original position थी हाँ पर तो status के ओ anti जो है वो एक Latin phrase है जिसका meaning है existing states of affairs यानि कि जो पहले city बनी हुई थी उसी city में लोटना अगली news है state of the economy report के बारे में RBI ने यहाँ पर no cast किया है cross domestic product को July to September quarter के लिए जिसमें यहाँ पर 8.6% के contraction देखने को मिली है इंडिया की GDP जो की April June quarter के लिए पहले से ही decline की थी जिसको यहाँ पर 23.9% का decline बताया गिया था तो यह इस quarter में यह जो contraction देखने को मिला है यह इंडिया की economy के लिए काफी खराब हो सकता है RBI जो की expect कर रही थी है कि वो एक positive growth देखेगी October to December quarter में 2021 के लिए तो यह उसके लिए भी एक बड़ा जटका माना जा रहा है अब जान लेते हैं recession और non costing के बारे में देखे economic के term में GDP growth अगर दो consecutive quarters के लिए negative होती है तो इस तरह के term को यहाँ पर recession कहा जाता है इसके लावा non costing जो होती है वो prediction होती है present की और जो भी near future है उसके बारे में जो economy होगी उस समय state की तो उसकी prediction को यहाँ पर non costing कहा जाता है यानि कि जो prediction है present और जो near future की economy के बारे में वो ही आपकी non costing कहलाती है risk क्या है देखे यहाँ पर एक unrelenting pressure है inflation का जबकि यहाँ पर import जो है वो किया जा रहा है हमारी country के अंदर जो सबसे बड़ा risk है यहाँ पर वो है inflation के pressure का जिसमें कि कोई भी ऐसा sign नहीं दिख रहा है कि इस तरह की जो inflation है वो घटेगी जबकि जो supply management measure है जैसे कि यहाँ पर impose किया गया है stock limit को onion traders के लिए इसके लावा potato का import किया जा रहा है onion का import किया जा रहा है और कुछ pulses के उपर जो import duty है उसको भी temporarily reduce किया गया है इसके लावा COVID-19 wave जो है वो काफी hurt कर रही है global growth को second major risk जो है वो economy stems from the global economy यानि कि जो economy जो यहाँ पर पैदा हुई है global economy के द्वारा में और इसके द्वारा इसके इलावा जो अभी risk है second COVID wave का उसको लेकर भी तो यहाँ पर जो external demand है वो may भी collapse कर सकती है और again commodity price जो है वो यहाँ पर पहले से ही predict की जा सकती है अभी जो recent recovery देखी गई है export में वो भी काफी घटी है इसके लावा जो intensifying stress है household और corporates के उपर वो भी एक major cause यहाँ पर हो सकता है जो third major risk है वो है lurking around the corner यानि कि जो household और corporations के अंदर जो stress है उसको लेकर के यह काफी बड़ा risk हो सकता है हमारी economy के लिए क्योंकि अगर इस तरह के जो pressures है जो stress है अगर उसको कम नहीं किया इससे निप्टा नहीं गिया तो इसका असर financial sector पे देखने को मिल सकता है तो way forward क्या है देखिए COVID-19 pandemic के दोरान जो है जो global development है वो काफी कम हुई है और जो growing sign है health crisis में इंडिया के अंदर वो यहाँ पर कम होती भी दिख रही है यानि कि जो health crisis जो इंडिया है बहुत जाजा कुछ समय पहले देखने को मिल रही थी वो अभी फिलहाल कम होती भी दिख रही है जिसते कि लोगों के बीच में एक उत्साह और एक हिम्मत पैदा हुई है और वो economic activity में engage होने लगे हैं तो यहाँ पर जो people है वो norms को follow कर रहे हैं जैसे social distancing, mask का use और sanitation का use करके यहाँ पर जो people है, public है वो यहाँ पर economic activity में engage हो रही है जो कि एक अच्छा sign माना जा सकता है अगली news है top to total schemes के बारे में अंडर आत्म निर्भर भारत अभियान यहाँ पर operation green schemes top to total को launch किया गया जिसमें 50% transportation subsidy available की गई air transportation के लिए जो कि 41 notified foods और vegetable के लिए दी गई from north east and himalayan state to any place in India यहाँ पर airlines जो है वो transport subsidy provide करेगी directly जो भी supplier होंगे, consigner होंगे, consignee होंगे या agent को तो यहाँ पर जो subsidy दी जाएगी वो charge की जाएगी स्रिफ 50% जो भी actual contracted fret होंगे उनके ऊपर और जो rest amount होगा उसका 50% जो है rest amount जो है उसमें ministry of food processing industry जो है इस amount को as a subsidy provide करेगी यहाँ पर transportation subsidy जो है उसको earlier extend किया गया था operation green scheme के अंडर जो की किसान rail scheme के तहद दी गई थी जो की 12th of October 2020 से effect में थी railway यहाँ पर सिर्फ 50% charge करेगा fret charges को notified fruits और vegetables के लिए अब जान ले थे eligible crops कौन कौन से होंगे देखिए eligible crops वो ही 41 notified crops है जिसमें 21 fruits और 20 vegetables शामिल है fruits के अंदर mango, banana, guava, kiwi, leechi, mosambi, orange, kino, lime, lemon, papaya, pineapple, omar, grenade, jackfruit, apple, almond, passion, fruits, pear, potato और चीकु शामिल है इसके लावा 20 vegetables के भी यहाँ पर list है जिसमें french, bean, bitter guard, princel, capsicum, carrot, qualiflar, okra, cucumber, ginger, cabbage, squash और turmeric शामिल है अब जान लेते हैं कौन कौन से airport जो होंगे जो eligible होंगे इस facility को provide करने के लिए देखिए जितने भी airport हैं अरुनाचल परदेश, आसाम, मनीपूर, मिघालया, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, तरिपूरा, from North East and हिमाचल परदेश, उत्राखंड और Union Trade Tree जो है जम्मू कश्मीर, लद्दाक और जो भी हीली areas हैं वहाँ पर ये सारे airport eligible होंगे इसके लिए तो ये थी आद की सारे discussion, thank you, thank you very much for listening